हेलो एवरिवन, मैसेल्फ दिपिका अरुडा फ्रॉम हेश्टेग BCPSKV क्लासिस आज हम करेंगे क्लास एर्थ का एक्साइस 4.1 कोशनबर 1 का थर्ड पार्ड जिसमें हमें दिया है समांतर चत्रबुच MORE जिसमें O R बराबर 6 cm, R E बराबर 4.5 cm और E O बराबर 7.5 cm दिया है तो इसका एक रफली फिगर सबसे पहले ड्रॉ कर लेते हैं M O R E हमारे पास M O नहीं दिया, O R है 6 cm, R E है 4.5 cm और E O दिया हुआ है 7.5 cm, 7.5 cm अब हमारे पास E M और O M नहीं गिवन है तो हमारे पास लेकिन कोशन में हमें ये बताए गया है समांतर चत्र बुच, समांतर चत्र बुच की प्रॉपर्टी हमें पता है, आमने सामने के बुचाएं कैसी होती है बराबर 4.5 cm ये है तो ये भी हमारा 4.5 cm होगा ये वाली भूजा हमारी 6 cm है तो ये भी 6 cm होगी अब हम इसे draw कर लेते हैं मैंने यहाँ पर M.O. को base लिया है तो मैं यहाँ पर M.O. को ले सकती हूं लेकिन मैं E.O. को base ले रही हूं E.O. को base ले लेते हैं और एक 7.5 cm की line draw करते हैं यह हो गया E यह हो गया O 7.5 cm अब हमारे पास 7.5 cm की हमने लाइन ले ली है E यार लेंगे 4.5 cm तो स्केल से 4.5 ले लेते हैं इपर प्रकार रखकर 4.5 cm का एक चाप लगाएंगे और हमारे पास O से भी OMB 4.5 cm दिया हुआ है तो O से भी इतनी प्रकार 4.5 cm की एक नीचे ड्रॉक कर लेते हैं Next हमारे पास है ER हो गया अब हमारे पास देना है OR जो है 6 cm 6 cm है यह 6 cm के प्रकार खोल कर एक चाप ऐसे लगाई और एक चाप E से ड्रॉ करेंगे नीचे की और इस बिंदू को हम नाम दे देंगे R और इसको दे देंगे M Then ER को जोइन करेंगे और OR को जोइन करेंगे Then OM को जोइन करेंगे और EM को जोइन करेंगे Er हमारे पास दिया है 6 cm RO दिया है 6 cm ER हमारे पास 4.5 cm Then EM दिया है हमारे पास 6 cm OR दिया है 6 cm और यह भी 4.5 cm Then हमारा फिगर रेडी है अब इसकी रचना कर लेते हैं एक बार दिया है हमारे पास दिया हुआ है रचना में जो हमारे पास कोशन में दिया होता है उसे ही हम लिख लेते हैं OR बराबर 6 cm RE बराबर 4.5 cm EO बराबर 7.5 cm रचना हमने एक बनाई है समांतर चत्रबुच MO RE Next आ जाता है रचना के चरण एक रेकाखंड EO 7.5 cm बनाया बिंदू E को केंदर मानकर परकार की साहता से 4.5 cm की चाप लगाई Next पॉइंट है बिंदू O को केंदर मानकर परकार की साहता से 6 cm की चाप लगाई नेक्स्ट पॉइंट है दोनों चाप ने एक दूसरे को जिस बिंदू पर काटा उसे R नाम दिया R E और R O को मिलाया नेक्स्ट पॉइंट है बिंदू E को केंदर मानकर परकार की साहता से 6 cm की चाप लगाई नेक्स्ट है बिंदू O को केंद्र मानकर परकार की साहता से 4.5 cm की चाप लगाई नेक्स्ट है दोनों चाप ने जिस बिंदू पर काटा उसे M नाम दिया नेक्स्ट है EM और OM को मिलाया MOR अभिष्ट समांतर चत्रबुच है यह कोशन कम्प्लीट हो गया है If you have any doubt, any query, please comment below in the comment section और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इसे like करें, subscribe करें और friends के साथ share करना ना भूले, thank you